सलमान खान या जिसे मारना है मारिए, मुझे कोई लेना देना नहीं है। जी हां, Lawrence Bishnoi से ये बात pappu yadav ने कही है। जी हां, Lawrence Bishnoi gang से धमकी मिलने के मामले पर पूर्णिया सांसद pappu yadav ने अब कहा है कि वे सलमान खान या जिसे मारना चाहते हैं मारे, उन्हें किसी से कोई लेना देना नहीं है। pappu yadav ने उनकी आलोचना करने वाले बृजभूषण शरण सिंह पर भी जमकर निशाना साधा।
या आप जिसको जिसको मारे, मेरा कोई लेना देना नहीं, आप मारिए।
इसी बीच बड़ी खबर यह भी आ रही है दोस्तों, Lawrence Bishnoi के भाई को भारत सरकार अमेरिका से लाने की तैयारी कर रही है। अनमोल बिश्नोई को हो सकता है भारत सरकार भारत लाए और उससे पूछताछ की जाए, ऐसा भी बताया जा रहा है। और दूसरी सबसे बड़ी बात, अनमोल बिश्नोई का एक और ऑडियो क्लिप वायरल हो रहा है जिसमें देखा जा सकता है कि वो तनवर से बात करते हुए नजर आ रहे हैं। वहीं pappu yadav का जो मामला है दोस्तों, वो काफी ज्यादा चौंकाने वाला है। लोग सोशल मीडिया पर तरह तरह के अब कमेंट कर रहे हैं। जिस तरीके से pappu yadav के बारे में अब कहा जा रहा है उन्होंने सरेंडर कर दिया एक तरीके से बिश्नोई के आगे, क्या सच में उन्होंने सरेंडर किया है? चलिए आपको पूरी कहानी बताते हैं आखिर हुआ क्या। दरअसल बिहार के पूर्णिया से सांसद pappu yadav ने गैंगस्टर Lawrence Bishnoi की धमकी पर एक और अब बयान दिया है। उन्होंने कहा है कि लॉरेंस चाहे सलमान खान को मारे या किसी और को, उन्हें कोई लेना देना नहीं है। उन्होंने लॉरेंस गैंग को खुली चुनौती देते हुए यह भी कहा कि वे जब आना चाहें आ जाएं और उन्हें मारकर चले जाएं, वो डरने वालों में से नहीं है। pappu yadav ने उत्तर प्रदेश के कैसरगंज से पूर्व बीजेपी सांसद बृजभूषण शरण सिंह के बयान पर भी पलटवार किया। उन्होंने कहा कि जब करनी सेना के अध्यक्ष की हत्या की गई थी तब उनकी बोलती बंद क्यों हो गई थी। दरअसल पूर्णिया के सांसद ने अपने बयान में यह भी कहा कि जो लोग उनकी आलोचना कर रहे हैं और कह रहे हैं कि मैं डर गया हूं तो वे मुझे मरवा दें, कोई दिक्कत नहीं है। सांसद ने यह भी कहा कि हम चाहते हैं कि जल्दी मर जाएं, आपको भी मारने की जल्दबाजी है तो जल्दी खत्म कर दें, हिंदुस्तान से एक शख्स गायब हो जाएगा, जब आना है आ जाओ, मार के चले जाओ। वहीं Lawrence Bishnoi gang से मिली धमकी पर pappu yadav ने यह कहा कि वो कई बार कह चुके हैं कि ये हिंदू मुस्लिम का मुद्दा नहीं है। अभिनव अरोड़ा को धमकी मिली जो आध्यात्मिक गुरु हैं, छोटा बच्चा है, वो कौन सा मुसलमान है। आप किसी को मारे, सलमान खान को या किसी और को मारिए, हमें कोई लेना देना नहीं है। बृजभूषण शरण सिंह पर पलटवार करते हुए pappu yadav ने कहा कि एक सांसद होकर उन्हें अपने बेटे के टिकट के लिए भीख मांगनी पड़ी, उन पर कई आरोप लगे। जब जयपुर में करनी सेना के अध्यक्ष को मारा गया था तब उनमें बोलने की औकात क्यों नहीं थी, तब उन्होंने दम नहीं दिखाया। नपुंसक की तरह जीने की आदत उनकी यानी बृजभूषण शरण सिंह की है, वो हो सकती है। pappu yadav ने आगे कहा कि अगर किसी गरीब परिवार या समाज की ओर कोई उंगली उठाएगा तो फिर हम रहेंगे या वो रहेगा।
कुश्ती संघ के पूर्व अध्यक्ष बृजभूषण शरण सिंह ने एक दिन पहले ही मीडिया से बातचीत में pappu yadav को डरपोक करार दिया था। उन्होंने कहा था कि वो अपनी सुरक्षा बढ़वाने के लिए लॉरेंस गैंग पर बयान दे रहे हैं। आपको बता दें कि pappu yadav ने पिछले दिनों मुंबई में एन सी पी नेता बाबा सिद्दीकी की हत्या होने के बाद कहा था कि अगर कानून इजाजत दे तो वे चौबीस घंटे में Lawrence Bishnoi gang का सफाया कर देंगे। इसके बाद उन्हें लॉरेंस गैंग की ओर से फोन पर जान से मारने की धमकी दी गई थी। फिर उन्होंने केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह को पत्र लिखकर अपनी सिक्योरिटी वाई से जेड श्रेणी करने की मांग की थी। वहीं इस पर सियासी घमासान छिड़ा हुआ है और फिलहाल सलमान और बिश्नोई गैंग का जो मामला चल रहा है वो भी काफी ज्यादा उरूज पर है दोस्तों। और इस तरीके से pappu yadav ने अब जो बयान दिया है उस पर भी सियासी घमासान मचा हुआ है। आप क्या कहते हैं दोस्तों इस मामले पर, हमें कमेंट में जरूर बताएं। शुक्रिया।